नमस्कार, Capital News देख रहे हैं तमाम दर्सकों को अमिक कुमार का प्यार भारा नमस्कार आज का दिन बड़ा ही खास है क्योंकि आज Capital News की टीम एक ऐसी जगह पर पहुंची है जो आने वाले समय में इतिहास के पन्नों में दर्ज हो जाएगा जी हाँ, आज से कुछ समय पहले पलामु ने अपने एक होनहार लाल को खो दिया था, नाम था अनुराग सुकला अनुराग सुकला जो की अपने देश की अपनी माटी के हिफाज़त के लिए हस्ते हस्ते अपने प्राणों को निवचावर कर दिया था आज हम उनके पैत्रिक गाउं सिंग्रा में पहुँचे हैं और आज कुछ खास होने जा रहा है, कुछ खास तयारियां हो रही है इस सिंग्रा गाउं में और हमारे साथ इस वक्त सहीद अनुराग सुकला के पिता जी जीते अंदर सुकला मौजूद हैं, हम उनसे जानेंगे, ह हम आपको बताएंगे सबसे पहले सर क्या तैयारियां चल रही हैं क्या कुछ होने जा रहा है कि इस लग रहा है इसको साज सज्जा पर दोस्ता में लगे हुए ताकि परसो पर कुछ लगे ने लगे लगे परसो एक बज़े बनारस से आ रहे हैं परंडित लोग जो पाच बज़े तक संदर कांट का संगीत में काट करेंगे फिर सिर्फ इतला का वो टीम है उसके दुआरा भज़न संध्या का योगन बीतिया गया है और सहीद का कार्शक्रम होगा और साथ बज़े हम लोग के काटेंगे साहर के जितना द्रिफद हो सकते उसका आम दो प्रयास करेंगे जी तो सुना आपने सहीद अनुराग सुक्ला जी का जनम दिन बड़े ही धूमधाम से मनानी की तैयारियां जोर सोर से यहां पर चल रही है पुरा सिंग्रा उतसाहित है और सिंग्रा ही क्यों पुरा पलाम उतसाहित है क्योंकि जब एक सहीद की मौत होती है तो पूरा देश रोता है तो ऐसे में यह हम सबों का करतव्य है यह दाइत्वय है यह फर्ज है कि हम अपने सहीद को कभी न भूले और किसी न किसी रूप में सहीद को अपने स्मृतियों में संजोई रखें हमारे साथ जेतंदर है कि अंहुंसे समझते हैं कि इस कालेक्रम को अनुराग जी के जनर में को लेकर कितने उससाहित है आप यह इसका इसका माल नीजे लाल खो जाता है उसको दगम होता ही है लेकिन वो ऐसा काज करते हुए चला गया है जिसके लिए हम लोग उसका आजीवन रीनी है और उसका जर्म दिन और सहाधत दिवास हम लोग जब तक रहेंगे धुम दाम से मनाते रहेंगे इसमें किसी तरह का कोई कमी नहीं बिल्कुल सुना अपने अनुराग जी के दादा जी है इन्होंने कहा कि देश ने अपने लाल को खोया है लेकिन सिंग्रा के जो लोग हैं उनके परिवार के जो लोग हैं उनके आसपास के जो लोग हैं वो चाहते हैं कि उनका लाल उनकी सुर्तियों में हमेशा जिवित रहें उनकी यादों में वो हमेशा जिवित रहमार्धा कुछ और भी लोग हैं, हम उनसे भी जानेंगे और उनकी भी राय सुनेंगे कि कितने उत्साहित हैं इस जनन दिन कारेकरम को लेकर जी क्या तैयरियां चल रही हैं, पुरे दिन क्या कारेकरम होने जा रहा है तो मैं अपने सहयोगी से अगरा करूँगा कि एक बर आप थोड़ा सा सहीद अनुराग जी की प्रतिमा को भी दिखाए ये वो प्रतिमा है सहीद अनुराग सुकला जी की जो यहां स्थापित की गई है सिंगरा चौक के पासी मंदिर है, मंदिर के ठिक समीप उनकी प्रतिमा स्थापित की गई है और इस प्रतिमा के माध्यम से हम हमेशा अपने अनुराग को याद करेंगे उनके बलिदान को उनके त्याग को याद करेंगे हमारे साथ आसीज जी हैं जो इस परिवार के काफी नजदी की हैं और आप अक्सर इनको हमारे चैनल के माध्यम से देखते और सुनते हैं अमराग जी क्या तैयारियां हैं कितने उत्साहित हैं लोगों को लेकर देखिए जिस दिन हम लोग अनुराग को यहां अस्थापित किये यह सिंग्रा मंदीर के बगल में और गाओं का यह इंटरी पॉइंट है यहां पर हम लोगों ने अस्थापित किया तो इनको उसी दिन से हम लोगों ने भगवान मान लिया जिस दिन अस्थापित किये उसी दिन भगवान मान लिये और चुकी जब आदमी जब तक जिन्दा रहता है तब तक उसका जनम दिन मनता है लेकिन जब इस्वर होता है जो जैसे स्री कृस्म जनमोत्सव मनाते हैं तो जो इस्वर में चला जाता है जिनको हम इस्वर मान चुक वो सजग इस्वर होते हैं जो आपके लिए सब कुछ अपना दे दे उसी को इस्वर कहा जाता है। अपने लाल को अपने मिट्टी के लाल को उस दिन महसूस करें और उनके जनमोचों में सागिर दोएं। करेंगे ये आग्रह करेंगे ये विनती करेंगे कि आप भी पलामू कावासी होने के नाते सहीद अनुराक सुकला के जनमोचों में जरूर आएं। दोपर एक बज़े से लेकर रात्री के आठ बज़े तक अपने सहयोगी राजू सोनी के साथ मैं अमित कुमार कैपिटल नियू सिंगरा। अमित करेंगे करेंगे का अमित करेंगे कि अपने मैं एक बज़े तक जाएं।